आज मैं आपसे बात कर रहा हूँ वह साथ टीप्स की जिसे आप किसी को भी अपना बना सकते हो क्या आप चाहते हो कि आप जिसे भी बात करते हो उसको अपना बना ले कोई चाहता है ना मगर उसके लिए ऐसे कोई टेक्निक नहीं है कि वाप करे और हो जाए तो आप कोई दुकाय में जाते हो और आप उसको मंग रहे है कि मुझे पहन चाहिए और आपको शड़ लाकि बता आपको जो चाहिए वह नहीं बता रहा है तो फाइदा क्या है उसके साथ में आप कम्मिनिक्शन करेंगे निए वहां बन हो जाएंगा बोले कि मुझे पहन चाहिए आप शड़ बता रहे हो तो आपको किसी को भी अपना बना लेना है अपना ना है इंट्रेस्टिंग बनान जो भी है तो आपको क्या करना पड़ेगा सुनना चलू करना पड़ेगा तो सबसे पहला नंबर एक आप अनबायास बनके किसी को भी सुनेंगे अनबायास मतलब कोई भी पूर्वा ग्रह दुशित नहीं कुछ भी उसके बारे में पहले सी दिमाग में न लाते हुए सामने उसको कोई भी अर्थ ने लगाना जो ने लिए लगारेंगी और समझेंगी क्या भोल रहा है और उसको भी समझ में आजाएंगा आपके देह भूलीस, जिस तरह से उसको सुन रहे हैं यह बंदा आपको समझ रहा है अपने को समझ रहा है ऐसा उसको लगेगा तो यह नंबर एक है नंबर दो जब वो बातचीत कर रहा है तो आप उसको questions पूछेंगे और वो भी interest के साथ मतलब ऐसाने कोई interrogation करना है या उसकी कोई यह मतलब उसको processing करना है वो इसाफ से नहीं जैसा interest से आपका मतलब यह फिर आप कहां गए थे अच्छा फिर आपने वो किया फिर बाद में क्या हुआ मतलब इस तरह से आप सवाल करें ताकि उसको लगता है कि सामने वाला बंदा जो है वो interest लेके सुन रहा है क्योंकि आप question पूछ रहा है और वो question relevant है जिसके बारे हो बातचीत कर रहा है तो question से उसको भी interest आता है और वो communication में बहुत मज़ा आता है तो आप number 2 questions पूछेंगे सामने वाला जब बोल रहा है तो आपने उसको बार बार वो जब बोल रहा है वो sum up करना है मतलब जो भी कुछ बोलता है त और ऐसा करके जो बोल रहा है वो आप जब sum up कर रहे है उसको recreate कर रहे है तो उसको लगता है कि हाँ इसको समझ में आगे है क्योंकि आप जब listen करेंगे सुनेंगे और बात में जब उसको recreate करते है बात में वही बोलते है मतलब उसका वही निकलना चाहिए अलग मतलब नहीं तो जब आप उसको मतलब दुबारा वो repeat करते है, sum up करते है, recreate करते है, तो उसको लगता है कि हाँ समझ में आया है, और फिर उसको बोलने में बहुत interest आता है, क्योंकि आप उसके बोलने में interest ले रहे है, वो भी फिर interest आप से बात करेगा, और उसको बहुत मज़ा आ जाएगा देखे जिसको जो व्यक्ति को आपके साथ में रहने में, आपके साथ में बोलने में, बात्चित करते हैं मज़ा आ रहा है, वो तो आपको like करेगा, वो आपकी company बार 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 मांगेंगा, और वो आपका हो जाएगा, तो उसको recreate करने का है, sum up करने का है, repeat करने का है, और व करने के बाद में फिर आपको जो भी कुछ जवाब देना और देने का है इससे होता कि आप उसको र्यक्ष्स की रहरे हैं आप सोछ समझушки के जवाब दे रहे हैं तो थोड़ा सा पॉझ लेना है बाह्क भाद कि इसा मतलब बताना ही कि मैंने पुरा सुना है और दिर करता है कि सामने वाले का mindset क्या है उसके emotions क्या है वो क्या बोलना चाहता है उसको क्या communicate करना है तो अब बदा आप genuinely सामने वाले में interested हो उसका emotions भी आप समझे एशाय picture क्षुस्य और है उसको हो दूख और रहा है और फिर वो भी आप समझ के ले रहे और वो recreate कर रहे वो भी तो सामने वाले के emotions, उसकी भावना है, उसका जो understanding है, उसको कहना क्या है वो पूरा आप समझते है, तो आप उसके साथ में एक हो सकते हो किसी के साथ में आप बातचित करते हो ना, तो देखिए आप बहुत गंबिर चेहरा करके बातचित करते हो तो वो कैसा रहेंगा, और किसके साथ में smile दे के बातचित करते हो, वो कैसा रहेंगा तो चट्वा पाइंट ये है कि आप किसी के साथ में स्माइल दे के बात कर एसा हलका सा स्माइल है एंथूसियाजम है, इंट्रेस्ट है और वहाँ से आप बात करें ने तो मू लटका के खड़े हैं, मू लटका के बात कर रहे हैं और कोई इंट्रेस्ट नहीं है, जब रदस्ती है, ऐसा इसमे बातचीट करता हूँ मजा भी आता है। तो यह है छटवा पोइंट है, साथ पॉंट यह है, कि आप उसको जब बातचीत किसी के साथ में करते हो, तो आप उसको open-ended questions पूछते हो। मतलब ऐसे question पूछना है कि जिसका जवाब हां या ना में नहीं है, जब आप उसको सवाल पूछते हैं और उसको आपने बोला, आप वहाँ चलोगे, बोला हाँ बोलेंगा नहीं, ऐसे नहीं, आप कहाँ चलोगे, आप दोसा खाओगे, तो हाँ ना बोलेंगा, नहीं आप क्य तो यह open-ended question हो गया मतलब जो भी आप बात्चित जब करते हैं, commission करते हो तो आपको तभी open-ended questions पुछना है open-ended question मतलब जिसका भी जबाब हाँ या ना इसमें नहीं है क्यों क्योंकि जब हाँ या ना आप जब जबाब आता है तो फिर वहाँ communication बंध हो जाता है लोगों को सुनते हैं, लोगों को recreate करते हैं, उनके emotions समझ लेते हैं, उनको चाहिए क्या, वो क्या deal कर रहे हैं, उनके जीवन में क्या हो रहा है उसके कहां जहन्जट हो रही है, दिमाग में मतलब अंदर कहां जहन्जट चलू है Actually, तो आपको समझ में आ जाएंगा, कि भई नहीं, वो वेक्ति जो है ना आप, पतलब जिसके साथ में आप बाचे, उसको समझ में आ जाएंगा, कि नहीं यार ये मेरे में सची interested है ऐक मेरा कर्मचारी है तो, वो मुझे लगदा काम नहीं कर रहा है तो उसके साथ में नाराज भी होगया गुसा भी किया और वो कुछ बताने रहा है, कि मैंने ऑसके साथ में बैठा उसको और पूछा वड़ घूँड़के की उसको हुआ है। मेरा लड़का अब भी घुम रहा है। धूर्तव इसको कुछ दूब एडिक्सन हुआ है। तो वो इसं मेरन नशाख कर रहा है। उससे वजए से वो काम निकर रहा है। अब जो मैं उसको समझ लिया, उसको कुछ मैंने solution बताया उसके ओपर, क्या करना चाहिए, suggestions दिये, मैं बोला कि उसको तु यहां ला मेरे पास, मैं बातचीत करें, वो free हो गया, और अच्छा काम को लगया, और वो काम करना उसने चालू कर दिया, और उसको यह लाज भी उसने टिप्स आपकी relationship में काम में आ सकते हैं, आप यह लिए कहां करमचारी नोकरी कर रहे तो आपको प्रमोशन मिल जाएगा, आप यह कोई माल बेच रहे तो आपका customer खूश हो जाएगा, आप यह बॉइदी boyfriend girlfriend के relationship में तो आपकी girlfriend यह आपका boyfriend खूश हो जाएगा, तो यह जो skills ह यह जो tips है, आप यह कहीं भी apply करो, इस्तेमाल करो, सामने वाल आपका हो जाएगा, यह वीडियो आपको अच्छा लगा, तो जरूर शेर करो, subscribe करो, like करो, thank you very much. झाल